ज्ञान की देवी माँ सरस्वती के जन्मदिन की कहानी यानी बसंत पंचमी। माघ मास की शुक्ल पक्ष की पंचमी को पूरे देश में माँ सरस्वती के जन्मदिन की उपलक्ष्य को बसंत पंचमी के त्यौहार के रूप में बड़ी धूमधाम से मनाया जाता है। इस दिन ज्ञान की देवी माँ सरस्वती की पूजा अर्चना करने का प्रावधान है। वही बसंत पंचमी को लेकर कई पौराणिक कथाएं हैं। सरस्वती पूजन की कहानी ब्रह्मा वैवर्त पुराण और मत्स्य पुराण से संबंधित है। एक लोक कथा के मुताबिक एक बार ब्रह्मा जी धरती पर विचरण करने निकले और उन्होंने मनुष्यों और जीव जंतुओं को देखा तो सभी नीरस और शांत दिखाई दिए। यह देखकर ब्रह्मा जी को कुछ कमी लगी और उन्होंने अपने कमंडल से जल निकालकर पृथ्वी पर छिड़क दिया। जल छिड़कते ही चार भुजाओं वाली एक सुंदर स्त्री प्रकट हुई, जिसके एक हाथ में वीणा, एक हाथ में माला, एक हाथ में पुस्तक और एक हाथ में वर मुद्रा थी। चतुरांगनन ने उन्हें ज्ञान की देवी माँ सरस्वती के नाम से पुकारा। ब्रह्मा जी की आज्ञा के अनुसार सरस्वती जी ने वीणा का तार उंगली से झन्नार किए, जिससे सभी प्राणी बोलने लगे। नदियाँ कलकल कर बहने लगी। हवा ने भी सन्नाटे को चीरता हुआ मधुर संगीत स्वर पैदा किया। तभी से बुद्धि व संगीत की देवी के रूप में माँ सरस्वती की पूजन का विधान है। जबकि एक अन्य पौराणिक कथा के मुताबिक एक बार देवी सरस्वती ने भगवान श्री कृष्ण को देख लिया और वह उन पर मोहित हो गई। वह उन्हें पति के रूप में पाना चाहती थी, लेकिन जब भगवान कृष्ण को पता चला तो उन्होंने कहा वह केवल राधा रानी के प्रति समर्पित हैं। लेकिन सरस्वती को मनाने के लिए उन्होंने वरदान दिया कि आज से माघ की शुक्ल पक्ष की पंचमी को समस्त विश्व तुम्हारी विद्या व ज्ञान की देवी के रूप में पूजन करेगा। उसी समय भगवान श्री कृष्ण ने सबसे पहले देवी सरस्वती की पूजा की। तब से लेकर निरंतर बसंत पंचमी के दिन ज्ञान की देवी माँ सरस्वती की पूजन अर्चन का प्रावधान है। अन्य किंवदंतियाँ और रोचक कहानियों के मुताबिक ज्ञान की देवी माँ सरस्वती का इस जन्म दिन जन्म हुआ था। सृष्टि के रचयिता ब्रह्मा जी के मुख से सरस्वती के जन्म यानी विकास की भी अनेक कहानियाँ मिलती हैं। वहीं पश्चिमी भारत में माँ सरस्वती को भगवान सूर्य की बेटी के रूप में माना जाता है, जबकि उत्तरी भारत में ब्रह्मा की पुत्री। मान्यता है कि सरस्वती की कहानी कार्तिकेय से हुई थी। का सरस्वती की शादी कार्तिकेय से हुई थी। दूसरी ओर पूर्व भारत में सरस्वती को पार्वती की पुत्री माना जाता है। उन्होंने भगवान विष्णु की तीन पत्नियों सरस्वती, गंगा और लक्ष्मी में से एक मानते हैं। ज्योतिषाचार्य और हिंदू पौराणिक कथाओं में अलग-अलग स्थान के अनुसार किंवदंतियाँ और कहानियाँ हैं। उत्तर भारत के लोग ब्रह्मा जी को सरस्वती का पिता और कुछ कहानियों में जबरन शादी करने के लिए पति मानते हैं, जबकि दक्षिण भारत के लोग सरस्वती को भगवान सूर्य की पुत्री मानते हैं, जबकि कहीं-कहीं मान्यता है कि माँ सरस्वती की शादी माँ पार्वती के पुत्र कार्तिकेय से हुई थी, जबकि पूर्वी भारत में सरस्वती को पार्वती की पुत्री माना जाता है। उन्होंने भगवान विष्णु की तीन पत्नियों में से सरस्वती, गंगा और लक्ष्मी को एक कहा है। हालांकि अलग-अलग स्थानों के कहानी के मुताबिक सर्वविदित है कि सरस्वती गंग माता ब्रह्मा की पुत्री के रूप में विख्यात है। इन्हें ज्ञान की देवी के नाम से जाना जाता है। और अधिक जानकारी और तथ्यों के साथ, पौराणिक तथ्यों के साथ कहानी सुनने के लिए आप चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब अवश्य करें। कोई भी नई जानकारी आपके पास है तो आप कमेंट कर हमें बताने का कष्ट करें, हम आगे उस पर गौर करेंगे। जय हिंद, जय भारत माता की।